हेलो दोस्तों, पिछले कुछ वीडियोस में हम लोगों ने ट्रांसफार्मर और कपल्ड इंडक्टर के बारे में डिस्कशन किया है। हम लोगों ने बेसिक मैग्नेटिक सर्किट से स्टार्ट करके फ्लक्स, फ्लक्स लिंकेज, रिलक्टेंस और इन सबको यूज़ करके वोल्टेज इक्वेशन निकाली है ट्रांसफार्मर और कपल्ड इंडक्टर के दोनों वाइंडिंग के लिए। दोनों के लिए हम लोगों ने इक्विवेलेंट सर्किट डेवलप किया है। इन दोनों के लिए हमने डॉट कन्वेंशन निकाला है। ट्रांसफार्मर के केस में हमने लीकेज और मैग्नेटाइजिंग इंडक्टेंस को डिफाइन किया है। कपल्ड इंडक्टर के केस में हमने सेल्फ और म्यूचुअल इंडक्टेंस को डिफाइन किया है। इस वीडियो में हम लोग ट्रांसफार्मर और कपल्ड इंडक्टर के बीच में जो सिमिलैरिटी और जो डिफरेंसेस हैं उसको डिस्कस करेंगे। हम लोग लीकेज, मैग्नेटाइजिंग, सेल्फ और म्यूचुअल इंडक्टेंस के आपस के रिलेशनशिप को डिस्कस करेंगे। हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि कपल्ड इंडक्टर में एनर्जी स्टोरेज क्यों होती है जबकि ट्रांसफार्मर में एनर्जी स्टोरेज ज़ीरो होती है। हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि जो भी एनर्जी स्टोरेज है वो एयर गैप में ही क्यों होता है। इसका प्रूफ हम लोग मैथमेटिकल मॉडल से देने की कोशिश करेंगे। इस एनालिसिस के लिए हम ट्रांसफार्मर और कपल्ड इंडक्टर का सिंपल स्ट्रक्चर यूज कर रहे हैं। एक ही कोर पे दो वाइंडिंग है और दोनों में सिमिलैरिटी ये है कि दोनों में जो कोर यूज की गई है उसको आइडियल मान के यूज किया गया है। कोर की परमिएबिलिटी इनफाइनाइट अज्यूम की गई है, तो दोनों ही कोर का रिलक्टेंस ज़ीरो होगा। अब डिफरेंस की बात करें तो पहला डिफरेंस ये है कि ट्रांसफार्मर में फ्लक्स सेट करने के लिए बहुत ही कम करंट की ज़रूरत पड़ेगी, जबकि कपल्ड इंडक्टर में फ्लक्स को प्रोड्यूस करने के लिए यू नीड सर्टेन फ्लक्स। इसको प्रूफ करने के लिए हमें कोर का बीएच कर्व देखना पड़ेगा। चूंकि कोर की परमिएबिलिटी इनफाइनाइट है, जो बीएच कर्व है वो वाई एक्सिस के बहुत ही क्लोज होगा, बहुत ही पास में होगा। इसको मैंने डार्क ब्लू कलर से दिखा रखा है यहाँ पे। इसका मतलब ये है कि बहुत ही छोटे से एच के लिए you can produce large amount of flux. अब यदि हम कपल्ड इंडक्टर का केस देखें तो उसमें एक एयर गैप है। उस एयर गैप की वजह से इसका जो बीएच कर्व है वो कैसा होगा? तो एयर का जो बीएच कर्व है वो उसका स्लोप बहुत ही स्मॉल होता है। बेसिकली फिर जो कंबाइंड बीएच कर्व है वो एयर का ही बीएच कर्व होगा और इसका जो स्लोप है वो होगा four pi into ten raise to power minus seven. और चूंकि स्लोप कम है इसलिए हमें सेम फ्लक्स प्रोड्यूस करने के लिए ज़्यादा एच की ज़रूरत पड़ेगी, जिसके लिए हमें ज़्यादा करंट देना पड़ेगा। सेम चीज़ को यदि हम मैथमेटिकली प्रूव करना चाहें तो उसके लिए हमको मैग्नेटिक सर्किट बनाना पड़ेगा और उसके लिए मान लो हमने एक एमएमएफ सोर्स लिया, एक वाइंडिंग को एक्साइट किया, N one I one M M F source हो गया और कोर का रिलक्टेंस आर है। जबकि कपल्ड इंडक्टर के केस में N one I one source हुआ मान लीजिए और कोर का रिलक्टेंस आर सी और एयर गैप का रिलक्टेंस आर जी है। चूंकि इनफाइनाइटली परमिएबल कोर है तो कोर का रिलक्टेंस ज़ीरो होगा। तो इस केस में फाई जो है N one I one divided by R which is very small quantity और to set up one weber flux you need very very small amount of current. जबकि इस केस में आर जी जो है वो लार्ज है और आर सी ज़ीरो है, तो इस केस में सेम फ्लक्स के लिए आपको ज़्यादा करंट यूज करना पड़ेगा क्योंकि आर जी लार्ज क्वांटिटी है। अब दूसरा डिफरेंस ये है कि ट्रांसफार्मर में एनर्जी स्टोरेज ज़ीरो है, जबकि कपल्ड इंडक्टर में हम लोग एनर्जी स्टोर कर सकते हैं। इसके प्रूफ को सिंप्लीफाई करने के लिए हम केवल एक वाइंडिंग दोनों केसेस में एक्साइट करते हैं और एनर्जी स्टोरेज देखते हैं। तो ट्रांसफार्मर के केस में एनर्जी स्टोरेज होगा half L T I T square और इसके केस में कपल्ड इंडक्टर के केस में L I I I square. Typically I T जो है वो प्राइमरी करंट और यदि सेकेंडरी वाइंडिंग ओपन है तो बहुत ही छोटे से करंट के लिए हमें ज़्यादा फ्लक्स मिल जाएगा, तो हमको ज़्यादा करंट देनी नहीं है, तो आई की वैल्यू बहुत छोटी है तो एनर्जी स्टोरेज बहुत छोटा होगा। जबकि इस केस में कपल्ड इंडक्टर के केस में एयर गैप होने की वजह से हम उस कुछ करंट सप्लाई कर सकते हैं जो एनर्जी स्टोरेज के लिए यूज़ की जा सकती है। लेकिन इस केस में दो अलग अलग फैक्टर भी हैं कि एल टी जो है ट्रांसफार्मर के केस में रिलक्टेंस बहुत स्मॉल है, इसलिए एल टी की वैल्यू बहुत लार्ज होती है, जबकि कपल्ड इंडक्टर के केस में एल आई की वैल्यू बहुत छोटी होगी। जो इंडक्टेंस है वो रिलक्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है और ट्रांसफार्मर के केस में रिलक्टेंस बहुत ही छोटा है तो इंडक्टेंस बहुत ज़्यादा होती है, जबकि कपल्ड इंडक्टर में एयर गैप होने की वजह से रिलक्टेंस लार्ज है तो एल आई की वैल्यू बहुत छोटी होती है। तो इस केस में हम एनर्जी कैसे कंपेयर करें, तो इसके लिए हमें एनर्जी का दूसरा इक्वेशन यूज करना पड़ेगा जो फ्लक्स से रिलेटेड है। दोनों का कोर यदि सेम है तो हम ये अज्यूम करेंगे कि दोनों के कोर में फ्लक्स सेम है और उस केस के लिए कितना एनर्जी स्टोरेज दोनों में है वो हम कंपेयर करेंगे। तो एनर्जी की इस इक्वेशन को हम इस इक्वेशन से रिप्लेस कर सकते हैं, जिसमें L को लिखेंगे एन स्क्वायर बाई आर और करंट को लिखेंगे phi multiplied by reluctance divided by N, और इसको हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं half phi square into reluctance. Same चीज़ हम कपल्ड इंडक्टर के लिए करेंगे तो ये हो जाएगा half phi square R plus R G. अब इन दोनों केसेस में देखा जाए तो फ्लक्स दोनों का सेम है, लेकिन इस केस में आर जी लार्ज है और इस केस में आर जो है बहुत छोटा है, इसलिए कपल्ड इंडक्टर में एनर्जी स्टोरेज की जा सकती है, जबकि ट्रांसफार्मर में एनर्जी स्टोरेज नेग्लिजिबल होती है। इसीलिए हम ये भी कहते हैं कि एनर्जी स्टोरेज केवल एयर गैप में हुआ है, क्योंकि इन दोनों स्ट्रक्चर में केवल एक ही डिफरेंस है, वो है एयर गैप का।
एनर्जी स्टोरेज के डिस्कशन के बाद अब दूसरा पॉइंट ये देखते हैं कि दोनों के इंडक्टेंस में क्या रिलेशनशिप है, सेल्फ, म्यूचुअल और लीकेज मैग्नेटाइजिंग। हमको फ्लक्स लिंकेज ट्रांसफार्मर और कपल्ड इंडक्टर दोनों केसेस में देखने पड़ेंगे। ट्रांसफार्मर के केस में वाइंडिंग वन का जो फ्लक्स लिंकेज है वो है N one square R L one I one plus N one square I one divided by R plus N one N two divided by R I two, जबकि कपल्ड इंडक्टर के केस में ये हो जाएगा lambda one equal to N one square divided by R L one I one plus N one square I one divided by R plus R G plus N one N one N two divided by R plus R G times I two. Self inductance दोनों केसेस में जो होगा वो होगा lambda one divided by I one. Flux linkage because of its own current, और उसको हम लिख सकते हैं N one square divided by R L one plus N one square divided by R in case of transformer, और N one square divided by R L one plus N one square divided by R plus R G for coupled inductor. Mutual inductance, mutual inductance होता है lambda one divided by I two. Flux linkage of winding one because of winding two current, assuming I one equal to zero. For transformer ये हो जाएगा N one N two divided by R, N one N two divided by R plus R G for coupled inductor. Now यहाँ से हम ये कंपेयर कर सकते हैं कि म्यूचुअल इंडक्टेंस जो है ट्रांसफार्मर के केस में चूंकि आर बहुत छोटा है, it will be a large quantity, but in coupled inductor के केस में एयर गैप होने की वजह से आर जी है जो कि एक लार्ज नंबर है, इसकी वैल्यू स्मॉल होगी compare to the case of transformer. यहाँ से हमने सेल्फ और म्यूचुअल इंडक्टेंस के बारे में निकाल लिया। लेकिन जब हम लीकेज और मैग्नेटाइज के बारे में बात करते हैं, N one square divided by R L one को हम लीकेज इंडक्टेंस बोलते हैं, क्योंकि इसमें जो रिलक्टेंस आर एल वन यूज हो रहा है ये एयर के उस पार्ट का रिलक्टेंस है जिसमें वाइंडिंग वन की वजह से फ्लक्स फ्लो हो रहा है और ये फ्लक्स दूसरी वाइंडिंग को कपल नहीं कर रही है। और N one square divided by R को हम लिखते हैं मैग्नेटाइजिंग इंडक्टेंस। अब चूंकि आर एल जो है ये एयर का रिलक्टेंस है तो इसकी वैल्यू, लीकेज इंडक्टेंस की वैल्यू बहुत छोटी होगी। आर जो है वो कोर का रिलक्टेंस है, बहुत छोटा है, इसलिए N one square divided by R magnetizing inductance की वैल्यू बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। तो मैग्नेटाइजिंग इंडक्टेंस और म्यूचुअल इंडक्टेंस के बीच क्या रिलेशनशिप है?
Magnetising inductance divided by mutual, वो होगा N one by N two. Basically यदि हम मैग्नेटाइजिंग इंडक्टेंस और म्यूचुअल इंडक्टेंस को देखें तो ये एक दूसरे के प्रोपोर्शनल हैं, क्योंकि दो, दोनों के ही डिनोमिनेटर में कोर का रिलक्टेंस आ रहा है। ये कुछ पॉइंट थे जो मुझे कंफ्यूजिंग लगते थे, जिसको मैंने क्लैरिफाई करने की कोशिश की है। यदि आपको ये यूज़फुल लगता है या फिर आपको स्टिल डाउट है तो let me know in comments. Thank you.